हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक नई भर्ती। Chhattisgarh state power distribution company limited के अंतर्गत एक नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बता दें इसके लिए ऑल ओवर chhattisgarh से हर एक जिले से व्यक्ति जो है अप्लाई कर सकते हैं। Chhattisgarh state power distribution company द्वारा apprenticeship प्रोग्राम के अंतर्गत टोटल 45 पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसके लिए पात्र और इच्छुक उम्मीदवार ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में जानेंगे Chhattisgarh state power distribution company limited के अंतर्गत निकाली गई apprenticeship भर्ती के लिए। बता दें जिन व्यक्तियों के पास बैचलर ऑफ साइंस अर्थात बीएससी की डिग्री है, बैचलर ऑफ कॉमर्स बीकॉम की डिग्री है, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन और बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री है, वे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बात करें पदों के बारे में तो बैचलर ऑफ साइंस बीएससी वालों के लिए 11 पदों पर भर्ती की जाएगी। बैचलर ऑफ कॉमर्स अर्थात बीकॉम वालों के लिए 11 पदों पर भर्ती की जाएगी। Bachelor of computer application BBA के लिए 12 पदों पर भर्ती की जाएगी और वहीं बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटर के लिए 11 पदों पर भर्ती की जाएगी। टोटल 45 पदों पर जो है यहाँ पर भर्ती की जाएगी। तो जो भी व्यक्ति इन डिग्री को रखते हैं वे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पर एक बात का आपको ध्यान रखना है, आप जो भी डिग्री रखे हैं उसकी ज़्यादा गैप नहीं होनी चाहिए, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्रति माह नौ हज़ार रुपये का जो है यहाँ पर ये आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा। जो भी भर्ती होगी एक वर्ष के लिए होगी, एक वर्ष के बाद जो है इसे बढ़ाया भी जा सकता है। अगर आपका कार्य अनुभव और आपका कार्य व्यवहार अच्छा रहा तो ये आगे भी इसे एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। बिजली विभाग के अंतर्गत ये वैकेंसियां निकाली गई है apprenticeship प्रोग्राम के तहत 45 पदों पर भर्ती की जाएगी। तो जो भी व्यक्ति इन चार तरह के डिग्री में से किसी एक डिग्री धारक हैं वे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको एक वर्षीय ट्रेनिंग दिया जाएगा। एक वर्ष ट्रेनिंग पूरा कर लेने के बाद आपको बिजली विभाग में या तो पूर्णतः रख लिया जाएगा नियमित के तौर पर, या फिर किसी दूसरे जगह आपको ट्रांसफर किया जाएगा। इस ट्रेनिंग के दौरान आपको प्रति महीने नौ हज़ार रुपये का जो है स्टाइपेंड के तौर पर दिया जाएगा। बात कर रहे हैं नियम और शर्तें के बारे में, तो यहाँ पर जो भी व्यक्ति अप्लाई करेंगे उनके ग्रेजुएशन की अर्थात जो भी डिग्री है उनमें जितने भी स्नातक में जो डिग्री है अंक लाए हैं उसी के आधार पर डायरेक्ट मेरिट लिस्ट के आधार पर जो है चयन किया जाएगा। जो भी प्रशिक्षण की अवधि रहेगी एक वर्ष के लिए रहेगी, जो कि अस्थायी और हो सकती है। बता दें यहाँ पर जिन उम्मीदवारों को कार्य अनुभव एक या एक से अधिक है, इस प्रकार संस्था के लिए जो है पहले से प्रशिक्षण ले लिए हैं, वे इसके लिए पात्र नहीं होंगे। यहाँ पर साफ शब्दों में बताया गया है। तो जो भी व्यक्ति इस तरह के पहले भी apprenticeship प्रोग्राम में शामिल हो गए हैं वे इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। चौथे नंबर पॉइंट में यह बताया गया है कि जिनका जो है जो भी उम्मीदवार हैं जो आवेदन करना चाहते हैं उनका गैप हो गया है एक वर्ष या फिर एक वर्ष से ज़्यादा, तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन तीन वर्ष से अधिक समय हो चुका है गैप किए हुए, पढ़ नहीं रहे हैं, वे इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अप्लाई करने के लिए जो भी दस्तावेज लगेंगे यहाँ पर जानकारी दी गई है आठवें नंबर पॉइंट में, जिसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गए पीडीएफ फाइल के माध्यम से आप अच्छे से देख सकते हैं। chhattisgarh से पूरे सभी जिले के व्यक्ति जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। आवेदन आपको उनतीस तारीख बारह महीने 2022 तक करना है। आप इसके लिए दो माध्यमों से आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। पहला माध्यम है कि आप कार्यालय में उपस्थित होकर के भी आवेदन कर सकते हैं, या फिर आपको स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से बंद लिफाफे में जो है आवेदन करना है। आवेदन आपको कहाँ करना है? मुख्य अभियंता प्रशिक्षण अनुसंधान एवं विकास, Chhattisgarh state power distribution company limited, Kota road, Gudihari, Raipur चार नौ दो जीरो जीरो नौ, chhattisgarh के पते पर जो है आपको आवेदन प्रस्तुत करना है। या फिर आप कार्यालय में तीन बजे से लेकर के पाँच बजे के बीच में भी उपस्थित होकर के भी आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। raipur के मुख्य कार्यालय में जो है आपको उपस्थित होना है। और अगर आप जो भी लिफाफे में आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, बंद लिफाफे में, चाहे स्पीड पोस्ट के माध्यम से करें या फिर रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आवेदन करें, यहाँ पर प्रारूप बताया गया है, लिफाफा का प्रारूप। तो इस तरीके से प्रारूप होना चाहिए। इसे आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं और इसे भर करके जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए यहाँ पर फॉर्म के प्रारूप के बारे में भी जानकारी दी गई है। जो भी व्यक्ति इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं इसे अच्छे से भर करके जो है बंद लिफाफे में या तो स्पीड पोस्ट, रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं, या फिर raipur के कार्यालय में भी उपस्थित होकर के भी आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो ये थी जानकारी chhattisgarh पावर डिस्ट्रीब्यूशन द्वारा निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में। एक वर्षीय apprenticeship प्रोग्राम के अंतर्गत यहाँ पर पैंतालीस पदों पर भर्ती निकाली गई है। जो भी इच्छुक और पात्र उम्मीदवार हैं आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। पूरे chhattisgarh के किसी भी जिले के व्यक्ति जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही।